और खूटी के बुरूर मुंडा गाउं में दो दिन पहले पारवारिक विवाद में एक पती ने अपने पत्नी के हध्या कर दी थी हध्या के बाद आरूपी पती पुलस को पुलस ने गिरफतार कर उसे जेल भेज दिया था लेकिन इस खबर का सबसे दुकत पहलू ये रहे कि उसके साथ बच्चे अनात और बेसहरा हो गए जिसका पालन पॉशन अब उनकी दीदी कर रही है लेकिन दीदी के कंदे में इतनी हिम्मत नहीं है दादी कर रही है उसकी सभी बच्चों की देखभाल वहाँ पर और बताएं कि अब सभी का पालन पॉशन ये अकेले कर रही है और एक समय था जब सभी बच्चे मा के आचल से बंधे रहते थे भूक लगने पर मा बच्चों को गोद में रकर खाना खिलाती थी लेकिन आज उनकी दादी दूद और खाना की जगा जंगल से फल फुल लाकर उन्हें खिला रही है तो फल फुल ये बच्चे खा रहे हैं जंगल से इनकी दादी जो है इनके लिए फल फुल का अंतिजाम करती है लाकर खिला रही है अब ये बच्चे अनात और बेसाहारा हो गए हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि प्रशासन को जल्दी इनके तक जो एक मदद है वो पहुँचानी चाहिए थी और पिछले दिनों इन सभी साथ बच्चों के जो पिता है अपनी पत्नी यानि इनकी मा को मौत के घाट उतार दिया था इसके बाद से ये सभी बच्चे अनात हो चुके हैं बेसाहारा हो चुके हैं दादी लगातार इन सभी बच्चों का पालन पॉश्चन कर रही है लेकिन खाने की किल्लत अभी भी इनके सामने उसी तरह बरकरार है तो ये नन्ने छोटे छोटे बच्चे दरदर को भटकने को मजबूर है आर्थी कस्तिती सही नहीं है खाने की किल्लत है ऐसे में इनकी दादी जो है वो जंगल में जा जाकर फल फूल लाकर इने खिला रही है इस तरह से इनका जीवन गुजर बसर हो रहा है घर में कोई भी ऐसा विक्ती नहीं है जो कमाता हो और ऐसे में इन सभी के सामने खाने के लाले पड़ दे हैं हाला कि प्रशासन के तरफ से क्या कुछ मदद किया गया है ये देखने वाली बात होगी कि कब तक प्रशासन इनके तरफ अपने मदद के हाथ पहुँच आता है अर्दर के ठोकर खाने को ये बच्चे मजबूर हैं हम यही उमीद करते हैं कि इस खबर को दिखाये जाने के बाद खूटी में जो प्रशासन है या फिर डी सी एसपी है वो अपनी मदद के हाथ इन तक बढ़ाए और कम से कम इनके रहने से लेकर इनके खाने की व्यवस्थ प्रशासन इस खबर को देखने के बाद करें और उस पर जादा जानकारी के लिए समवदाता खूटी से मरसात जोचना बनी हुई है जोचना ये सातों के सातों बच्चे बेघर हो गए हैं इनके अनात हो गए हैं ऐसे में तस्वीरे देकर यही समझा रहा है कि बहुत ही दर जी अमीता मैं आपको बता दू ये घटना तो बहुत ही दरदनाख है और सात जो बच्चे हैं वो बिल्कुल छोटे छोटे बच्चे हैं वो अबोद बच्चे हैं कई बच्चों को तो ये जानकारी तक नहीं होगी कि उनकी मा का साया उनके सर से उस चुका हैं पिता उनके जेल में हैं और दादी के साथ उनको रहना पड़ रहा है ये बच्चों को जानकारी भी नहीं होगी लेकिन इसके बावजुद वहां जितने भी जो भी उसके घर के हैं अब एक मातर जो उसकी दादी है वही उन बच्चों का रख रखाव लालन पालन कर रही है थोड़ी राह जिला परसाण को जारा जाये चUNGके मामला जिसना ब्राह है और इस तरह से घंबीर मामला है तो इसको लेकर जिला प्रसाण को खुदी पहल करना चाहिए था ये अब तक नहीं हौआ है ऑद आ जो पहाड़ी नुमाज जगह है वो बहुत उचाई में है और वहां तो बहुत मुश्किल से ही लोग चल पाते हैं तो ऐसे में वहां तक अभी जो प्रशासन को भी जिस तरह से मामला गंभीर है तो खुद पहल करनी चाहिए वो अब तक नहीं हो पाई है अमिता चले दमाम जानकारी के बहुत बहुत शुक्रिया जो उचना तो प्रशासन ने अपने तरफ से अभी पहल नहीं किया हाला कि इस घटना के लंबा समय हो चुका है इन बच्चों के सर से उनकी माता का साया उच चुका है वहीं उनके पिता जो है वो जेल में बंध है अब इन सा हाल यह है कि जब इने दरदर की ठोकरे खाने पड़ रही हैं तो आखित प्रशासन कहा हैं उमीद करते हैं कि जिस तरह से हम खबरों को प्राथमिक्ता के साथ दिखा रहे हैं प्रशासन भी अपनी प्राथमिक्ताओं को समझते हुए अपने दाइत्वों का निर्वहन करे और जल्द से जल्द इन बच्चों तक कोई मदद पहुँचाएं तो लगतार यह तस्वीरे वाकई में बेहद ही मरमाहत करने वाली हैं छोटे छोटे बच्चे हैं और इन्हें पता भी नहीं है कि शायद इनके माता पिता इनके आस पास नहीं है माता का हमीशा के लिए इन के पता है वो जेल में बंद है लेकिन अब इनका जो सहारा है सिर्फ और सिर्फ दादी माह है और अपनी दादी के भरोसे यह सभी बच्चे रह रहे हैं लेकिन दादी भी इनकी कितना कुछ कर पाएगी आप देख सकते बेहत बुजूर्ग महिला है जंगल से जहसे तैसे लाकर इन बच्चों को खिलाया चारा इस तरस इनका जीवन यापन हो रहा है लेकिन इन अनात बच्चों तक अभी प्रशासन की किसी भी तरह से मदद नहीं पहुंची है प्रशास पर जानकारी के लिए हमारे पास हमारे साथ बने हुए हैं SGPO उनसे बात कर लेते हैं असर ये जाना चा रहे हैं कि यहाँ पर ये सारे जो बच्चे हैं की माता का साया इनसे उठ चुका है इनके सर से इसे में ये साथों बच्चे अनाथ हो चुके हैं इनके खाने पीने की विवस्ता नहीं वहाँ पर अभी तक प्रशासन ने इसकी कोई मदद नहीं की है लेकिन अब आप लोग किस तरह से इनको मदद पहुचाएंगे कि अब आप लोगों ने अब आप लोगों ने अब लेकिन अब जरूरत है कि इनके खाने पीने की विवस्ता पहले कर दी जाए क्योंकि यह बच्चे जैसा कि हम तस्वीरों में देख रहे हैं अबोध है ना बोल सकते हैं और बुजूर्ग दादी के सारे यह पल रहे हैं तो आर्थिक मदद के साथ साथ इन तक अनाज भी पहुचाया जाना चाहिए क्योंकि हमने देखा है लोगडाउन के तोरान करी ऐसे गरी परिवारता का नाज भी पहुचाया जा रहे हैं मुझे लगता है क कि यह पहल कर देनी चाहिए थी बहुत पहले ही प्रशासन को कब तक सर आप लोग वाँ पर पहुचेंगे कब तक पूरे हालात का चाहिजा लेंगे पहुचेंगे मतलब वहाँ पर आप लोग वो उस परिवार के पास कब तक आप लोग जाएंगे उनसे मिलेंगे क्योंकि जानना तो जरूरी उन तक मदद पहुचाना जरूरी है ना लेकिन इसमें लापरवाही समझ आती है सर क्योंकि काफी दिन ओचुके हैं मामला चार पांस दिनों से जादा पहले का है अब तक तो प्रशासन को वा मदद पहुचा देनी चाहिए थे बात तो आप तक पहुच गई है ना आपको तुवहां तक बात आपकी को पहुचाना है आपने बताया ना कि अपर अधिकारियों को उचे अधिकारियों तक बात पहुचानी है हमें उनसे बात करनी चाहिए आप भी उसी सिस्टम के एक अकड़ी है सर आपको ये बात अगर आपके संग्यान में हैं तो ये बात तो आपको भी उपर तक पहुंचानी होगी ना सर बड़ी अजीब बात है कि आप News 11 के स्क्रीन पर हैं अभी आप हमसे लाइव बात करें और आपको अब तक ये नहीं पता है कि आप किस से बात करें लापरवाई यहीं पर दिख जाती है सर कि आप लोग कितने आसानी से हर चीज़ को नजर अंदाज करते हैं और ये खबर पर हम भी यहीं उमीद कर रहे हैं कि आप कोशिश करें कि इन तक मदद पहुचा लेकिन अब तक अब भी तक आप बात ही नहीं समझ पा रहे हैं कि हम आ लापरवाही ही इसे कहेंगे क्योंकि अब तक काफी समय बीच चुगा है प्रशासन के तरफ से किसी भी तरह के सहयोग नहीं पहुचे हैं और इसे सिस्टम की लापरवाही कहें या फिर सिस्टम कहीं कहीं आपर कमजोर है वो साफ तोर पर दिख रहा है लेकिन उमीद करते हैं कि न्यूज 11 भारत ने जितनी प्राथमिक्ता से इस खबर को दिखाई है उसके बाद प्रशासन भी उतनी ही तक परता से अपनी काम करें और इन तक अपने मदद पहुंचाए चुके हैं रनिया के बीडियो हमने देखा है कि अभी जो यह परिवार है जिनके माता पिता कोई नहीं है पिता इनके जेल में बंद है मा इनकी इस दुनिया में नहीं है ऐसे में यह सातों बच्चे जो हैं वो नाथ हो चुके हैं लेकिन प्रशासन के तरफ से अपिता कोई मदद नहीं पहुंच पाई देखें इनके लिए चाइल लाइन और जिना बाल सनरचन के टीम गई वे थी तल और इसके बाद उन्होंने सातों बच्चों को जो है तीन बच्चों को बाल कल्यार समीटी के द्वारा बाल लग्रे में अभी आवासित किया जाएगा और जो वहां उनकी एक दादी है उनके साथ चार बच्चे रह रहे हैं तो उनमें दो बच्चों को जिला प्रसाथम के सहीओं से अभी बाल सनरचन योजना के साथ स्पोंसर स्पी और फोस्टर के योजना है जिससे कि प्रते एक बच्चे को हर महीने 2000 रुप्य की आर्थिक अरवरे समवर्डाता से बात हुई तुनहोंने बताया कि यहां तक पहुंचने के लिए एक किलो मिटर का रास्ता है पैसी बात नहीं है और उस दिन धगना होई थी उसके दूसरे की दिन पंचायज की और से गया हुए थे हुआ पंचायज सची होगे हुए थे उन्होंने वहाँ पे उन बच्चों से मिले और उनको जो चाहिए था उसके लिए बात की उन तो पहले से औरेटी मिल रहा है अनाच और दूसरी बात ये कि आज फिर भी वहां पे लोग गया हैं किवल उस परिवार नहीं बलकि वहां पे लगवग 15 परिवार हैं जिनकों कि अगर किसी और योजना से अगर रह गए हैं जासे पेंशन योजना और मंदेगा से समानित योजना से लिंक होने से अगर रह गए हैं तो आज उसके लिए ब्लॉक से टीम जा रही हैं जो कि उनकों नहीं बलकि वहां के जो 15 परिवार रहते हैं जो बहुत दुर्गम जगह है और पहारी के उपर है वहां पर यह काम करेंगी इसके लावाबाद एक यह वहां पे जो वगरे की समस्या जो है उसके समधान के लिए कौन सी योजना सूटेवल होगी और उसके बाद हम लोगता सर कि इतना यह बहुत अच्छी बात है कि आप इतना सोच रहें इन सब के लिए हलाकि बहुत पहले सोच लेना चाहिए था क्योंकि समस्या तो तस्वीरों में आप द जाएगा क्योंकि अब तक तो इनके पास किसी भी तरह की सहाइता नहीं पहुंची है जो हमारे पास सूचना आ रही है उनके लिए सहाइता पहले पहुंची यह तो पहले की घटना हो गई है पहुत ज्यादा जगार नहीं है लेकिन नहीं लगता सर कि सिस्टम कई न कई कमजोर पढ़ जाता है ऐसे मामलों में जब तुरत्वरित कारवाई करनी चाहिए तो तुरंत सहयता पहुंचानी चाहिए वैसे में एक न्यूस चानल के माध्यम से हमें इतनी प्राथमिक्ता के साथ खबर दिखानी पड़ती है लेकिन ये प्राथमिक्ता सिस्टम क्यों नहीं कभी समझ पाती मैं हम लोगों ने अपने असर से काफी प्रयास किया हुआ है में भी अगर ऐसा होता है कहीं पे अगर इस तरीके का लूप फोल्स में जाता है तो आप लोगों को भी वदाई अभी उमीद यही करते हैं कि किसी हर तरह से इनक तक मदद पहुचाया जाए आपकी तरफ से क्योंकि हम भी लगतार इस खबर को इतनी प्रात्मिक्ता के साथ दिखा रहे हैं, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया तो हलाकि अब प्रिशासन जो है लगतार कह रही है कि हमने मदद पहुचाया है लेकिन जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं वो उस मदद से बहुत दूर दूर तक परे हैं किसी तरह का कोई सहयोग इनको नहीं मिला है और यही प्रातमिक्ता के साथ हमारे खबर दिखाने का मकसद सिर्फ ये है कि प्रिशासन यहां पर पहुचे, मदद करे इन सभी बच्चों की ताकि इन्हें Lockdown के दौरान किसी भी तरह से समस्या ना हो क्योंकि सब को पता है अब लॉक्डाउन के दोरान हर किसी के सामने खाने की किल्लत है वो गरीब परिवार के सामने और ये बच्चे काफी सुदूर इलाका में रहते हैं खूटी में और जहां तक शायद अनाच पहुच पाना या कहीं से लाना इनके लिए एक बहुत बड़ी समस्या है हाला कि जैसे तैसे जंगलों से फल फुला कर इनका खा कर जीवन यापन हो रहा है लेगिन हाला कि प्रशासन की तरफ से वीडियो ने ये कहा है कि बहुत जल्द इन तक रहात महुचाई जाएगी और जो भी सहायता राजशी होगी आर्थिक मदद होगी वो सभी को इन तक पहुचाया जाएगा तो अनाधा और बे सहारा हुए है ये सभी बच्चे आपको बता दे कि दरदर ठोकर खाने को ये मजबूर है तो इन बच्चों के सर से मा का साया उड़ चुका है पिता जेल में बंद है ऐसी में बच्चों को शायद इस स्थिती के बारविस घटना के बारे में जानकारे भी ना हो लेकिन इन सब के भी सवाल ये है कि ये सभी बच्चे जो मासूम बच्चे हैं ये साथो अनात हो गए और इनके सामने अब भुकमरी की नौबत आ गई है हलाकि सिस्टम ने जला प्रशासन ने ये जरूर भरोसा दिलाया है कि इन तक मदद पहुचाई जाएगी लेकिन हम भी उमीद करते हैं और देखना चाहेंगे कि कब तक प्रशासन अपने मदद के लिए इन तक हाथ जाता है तो लगतारम उन तमाम साथ बच्चों की बात कर रहे हैं जिनके सर से उनकी मा का साया उठ गया है पिता जेल में बन है और ऐसे में एक महज दादी जो है इन सभी का भरन पोशन कर रही है जैसे तैसे इनकी जिन्दगी गुजर रही है तस्वीरों में देखे आप खुद या अंदाजा लगा है कि यह साथों बच्चों को शायद घर में जो घटना घटी ए उसका सही धंग से अंदाजा भी नहीं होगा समझ भी नहीं होगी कई बच्चे इन में से जो हैं वो बोल नहीं पाते हैं पिलहाल जो इनकी दादी माहें वो जंगलों में चाकर फ वहां तक मदद पहुची है लेकिन जो तस्वीर हम दिखा रहे हैं वहां पर किसी तरह की कोई मदद उस धंक से नहीं मिली है जिस तरह से इनकी जीवन पटरी पर आ सके बच्चे भूके हैं ना शरीर पे इनके कपड़े हैं ऐसे में अंदाजा लगा ये कि क्या स्थिती होगी कुछ लोग आ रहे हैं जो थोड़ा बहुत खाना पिना इन्हें दे रहे हैं जिसे खा के इनका गुजारा हो रहा है लेकिन सवाल ये है कि ये बच्चे अब जाएंगे कहां वेवस्था की बात करी जा रहे हैं इन्हें बालकरियों में भेचा जाएगा शेल्टर होम दिया जाएगा लेकिन ये काफी छोटे बच्चे हैं शायद परिवार से दूर करना भी सही ना हो लेकिन मुकमल जो वेवस्था है जो आर्थिक मदद है अगर वक्त रहते इन तक पहुंचा दिया जाए तो शायद इनकी इस्थिती में सुधार देखने को मिल सकती है और अभी हमारे साथ जोट चुके हैं CWC के मेंबर उनसे बात कर लेते हैं खूटी से असर ये बताईए जिस तरह से ये जो पच्चे हैं आनात हो गए इनके घर बे जो घटना घटी है उसके बास से इनके लिए क्या मुकमल वेवस्था आप लोग करवा रहे हैं बच्चों पालगिरी में रखने का आदेश जारी करवा रहे हैं और वो बच्चे तीन बच्चे पालगिरी में आवासित हो जाएंगे जहां पर उनका भोजन वस्था आवासन की स्विधा मुहाया कराई जाएगी कब की जाएगी सर यह सब चीजे इनके लिए यह वीडिन वीड हो जाएगा यह तीन बच्चे पालगिरी में आवासित कर देंगे और बाकी जो दो बच्चे हैं उनके ये प्रूंसर्सित योजना के लिए बैठक हो गई है और वो एक्रूब्ड भी हो गया है तो हम लोग सा हम भी यह उमीद करते हैं कि बहुत जल्द इन तक आपकी मदद पहुंच जाए क्योंकि अब तक इन तक कोई भी मदद नहीं पहुंची और यह जो बच्चे हैं बे सहारा इनके शरीर पे कपड़ा भी नहीं है आप समझ सकते हैं कि इनकी क्या मजबूरी रही होगी हमसे बा जा जाएगा और बाकी बच्चे जो है उनके उन्हें किसी योजना के तहर जो आर्थिक मदद है वो पहुंचानी की कोशिश की जाएगी लेकिन सवाल यह है कि आखिर इतने समय बीच चुके हैं अब तक किसी के भी मदद के हाथ इन बच्चों के तरफ नहीं बढ़े